हेलो फ्रेंड्स, मैं Pandit Brij Bhushan Sharma Brij future point के सौजन्य से रोज की भांति आज फिर एक नई वीडियो और नई सोच के साथ मैं आपके सामने आया हूँ। दोस्तों, मैंने फ़िलहाल एक कड़ी चालू कर रखी है, कौन से नंबर वालों के साथ महिला खुश रहती है। आज उसका टॉपिक है तीन नंबर वाली महिलाएं कौन से नंबर के मूल्यांक के साथ खुश रहेंगी, इसके बारे में मैं आपको आज विस्तार से बताने का प्रयास करूंगा। दोस्तों, आपके सपोर्ट और सहयोग को देखते का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आप सबके प्यार और सहयोग को मैं धन्यवाद करता हूं। आप मेरी वीडियो लाइक और शेयर करते हैं, इसका भी मैं आपको धन्यवाद करता हूं। दोस्तों, इस संसार में कुछ भी अपना नहीं है और सब कुछ अपना है। हम एक दूसरे के सहयोग से आगे चलते हैं। अगर हमें भूख लग रही है तो रोटी की आवश्यकता है और भूख नहीं है तो रोटी की कोई आवश्यकता नहीं है। इसी तरह हर चीज़ का संबंध, युक्ति एक दूसरे चीज़ों से जुड़ी हुई है। तो इन सब बातों को विशेष ध्यान दे करें। मैं उन लोगों से खासकर निवेदन करना चाहता हूं जो लोग ज्ञान तो लेना चाहते हैं पर मेहनत करना नहीं चाहते, समय देना नहीं चाहते, तो दोस्तों उन लोगों को किसी चीज़ की सफलता नहीं मिलती, ना प्राप्ति हो सकती। तो आप सीरियसली वीडियो देखें, पूरी वीडियो देखें करें। वीडियो के अंदर बहुत बहुत अच्छे टॉपिक होते हैं। मेरे यहाँ पे अगर आपको अपने बच्चे का नाम या मोबाइल नंबर ठीक करवाना है तो आप मेरे से व्हाट्सअप कांटेक्ट कर सकते हैं। मात्र मेरी कंसल्टेंसी फीस ग्यारह सौ रुपये है। मेरे यहाँ पे दोस्तों एजुकेशन पढ़ाई जाती है। तेईस तारीख से मोबाइल Numerology की क्लास चालू हो रही है, जिसकी मात्र इकतीस सौ रुपये फीस है। अगर आप उस क्लास को अटेंड करते हैं तो आपको इतनी अच्छी सफलता मिलेगी। आप मोबाइल नंबर से किसी भी व्यक्ति के जीवन के बारे में विशेष बातों के द्वारा उस व्यक्ति को समझा सकते हैं। अगर और मेरे यहाँ नोट्स भी मिलते हैं, मेरे यहाँ Numerology की Lo Shu Grid की बुक भी है, उसकी कीमत तीन सौ है प्लस कोरियर चार्ज। यदि और मेरे यहाँ नोट्सों की कीमत भी है, हर तरह के नोट्स मेरे पास उपलब्ध हैं, तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम समय को ख़राब ना करते हुए अपने विषय पे आते हैं कि तीन नंबर वाली महिलाओं की शादी कौन से नंबर वाले व्यक्ति के साथ अच्छी और बढ़िया होगी। इससे पहले मैं आपको दो चार महत्वपूर्ण बातें बताता हूं। एक इच्छा से कुछ नहीं बदलता, एक निर्णय से थोड़ा कुछ बदलता है, लेकिन एक दृढ़ निश्चय सब कुछ बदल देती है। इच्छा रखने से हम ज्योतिष नहीं सीख सकते। अगर हम संकल्प करके दृढ़ निश्चय से उस कार्य को करेंगे तो हम अपने जीवन को पलट सकते हैं।
गलत औजार से आप एक भी स्क्रू नहीं खोल सकते और गलत दिशा में मेहनत करने से आप कामयाब कैसे हो सकते हैं। झूठी शान के परिंदे ही ज़्यादा फड़फड़ाते हैं, बाज की उड़ान में आवाज़ ही नहीं होती। झूठी शान करे परेशान, जमाना बड़ा तेज है। अब दोस्तों मैं वीडियो चालू करता हूं। कहते हैं जोड़ियां हमारे पिछले जन्मों के कर्म फल के अनुसार बनती हैं, इसलिए हमारा जीवन साथी कौन होगा, कैसा होगा, ये सब पहले से ही तय होता है। हमारी लाइफ में कब किस किसने आना है और कब किसको जाना है, ये तो पहले से ही निश्चित हो जाता है। तो हम कैसे अनुमान लगा सकते हैं कि हमारा जीवन साथी कौन होगा? क्या आप जानते हैं कि हम अपनी डेट ऑफ बर्थ से ही जान सकते हैं होने वाले जीवन साथी के बारे में? बहुत कुछ जान सकते हैं। ये सब हम भली भांति जानते हैं कि हर अंक की अपनी एक एनर्जी होती है। जब दो अलग-अलग मित्र अंकों की एनर्जी आपस में टकराती है, यदि वो अंक भले ही हमारे उस व्यक्ति से शादी होनी है, एजुकेशन ये बताती है वो अंक आपस में विरोधी हैं और हम उनके साथ शादी कर लेते हैं तो जीवन में हमें पछतावे के सिवा कुछ नहीं होता। जैसे आज मैं तीन नंबर के बाद बारे में बताऊंगा तो तीन नंबर का संबंध छः नंबर से और छः नंबर का संबंध तीन नंबर से होता है तो उनके जीवन में सुख की अनुभूति नहीं होती। दोस्तों हमें थोड़ा सा इन पे विचार करना पड़ेगा। एनर्जी का सही होना जरूरी है। हमें अच्छे रिजल्ट तभी मिलते हैं जब शत्रु अंक टकरा जाए और चारों तरफ नेगे-, नेगेटिव एनर्जी फैल जाती है, बनते काम भी बढ़ जाते हैं। अगर दो व्यक्ति एक दूसरे के आकर्षण का केंद्र बनते हैं या आसानी से दोस्ती हो जाती है तो इसका अर्थ यह नहीं है कि उनके अंक आपस में मित्र अंक हैं। जिन लोगों को विचार आपस में नहीं आकर आकर्षण हो जाता है, मेल मिलाप हो जाता है, लेकिन मैं उन लोगों से कहूँगा वो शादी करने से पहले अपने अंकों का मिलान जरूर कर लें। ऐसा ना हो शादी होने के बाद आपको पछताना पड़े और इतनी बड़ी कीमत का आपको हर्जाना देना पड़े। इससे तो अच्छा है आप मात्र ग्यारह सौ रुपये मुझे देके आप अपने जीवन का निर्धारण सही कर सकते हैं। लेकिन फिर भी विचारिक मतभेद रहते हैं, लेकिन फिर भी साथ हैं। तो इन दोनों के अंक सम हैं और क्रमफल बाकी है। अगर दोनों सेम नेचर के होंगे तो उनका ईगो आपस में टकराएगी, उससे सामंजस्य नहीं बैठ पाएगा। हमें इन सब तथ्यों को बारीकी से अनुभव करना है जिससे हम जीवन के अंदर सही दिशा की तरफ हम बढ़ सकें। क्योंकि जब अंकों का मेल आपस में अच्छा नहीं होगा जब अंकों का मेल आपस में अच्छा नहीं होगा तो एनर्जी अच्छी नहीं होगी। हो सकता है वो पति पत्नी रिश्ते को निभा लें, लेकिन अंदर से वो खुश नहीं होंगे। मूल्यांक तीन स्त्री के लिए पसंदीदा पुरुष। सबसे पहले तीन अंक वाले स्त्री के स्वभाव को जानना जरूरी है। तीन अंक क्या है? तीन का अंक गुरु का है। स्त्री अपने आप में विदुषी होती है, बहुत सुंदर होती है, लेखिका हो सकती है, अधिका अध्यापकिया हो सकती है, गायन के क्षेत्र में निपुण हो सकती है, भक्ति भाव की हो सकती है। जितना भी ज्ञान से संबंधित चीज होती हैं वो तीन नंबर में आती हैं। स्त्री भरी भरा भरपूर जीवन होता है, लेकिन यदि उसका चुनाव गलत व्यक्ति के साथ कर दिया जाए तो उसका जीवन अंधकार में हो जाता है। इतनी अच्छी स्थिति होने के बावजूद भी ऐसी महिला का जीवन खराब हो जाता है। तीन नंबर वाली स्त्री का स्वास्थ्य संबंधी ये विकृति होने की संभावना रहती है। देखिए, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, तीन नंबर वाले का संबंध अगर एक नंबर वालों के पुरुषों के साथ है, एक नंबर वाले पुरुषों की प्रगति बहुत अधिक होती है, लगाव होता है, एक के साथ बहुत अच्छे संबंध होते हैं, दोनों के आपसी संबंध काफ़ी अच्छे होते हैं। दोनों को एक साथ होना किसी चीज़ उत्पादन के लिए अति महत्वपूर्ण है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। अब मैं ये बताना चाहता हूँ, लाइफ में गुरु और माता का योग भी हो जाता है, गुरु और माता का योग भी हो जाता है। इससे अच्छी, इससे अच्छा पता चलता है कि इस तरह के लोगों को कला के क्षेत्र में, ज्ञान में, एजुकेशन में इनका भाग्य चलता है। यह अच्छी बात होती है, इन्हें अच्छे परिणाम मिलते हैं। यह लोग जिस चीज़ जिस चीज़ में एजुकेशन जुड़ी हो उस लाइन में जाएं तो बढ़िया है, इन्हें अच्छी सफलता मिलेगी, इनमें अच्छे संस्कार होंगे। चार्ट में अंक पाँच या छः ना भी हो तो इनका ज्ञान की भूख रहेगी। यह हमेशा अनुशासन प्रिय होते हैं, अपने कार्यों को लगन और ईमानदारी के साथ करते हैं, किसी भी कार्य में जल्दी नहीं करते, किसी भी झगड़े में सच का साथ देते हैं। इनकी मित्रता अच्छे लोगों से होती है, परमात्मा से भय रखते हैं, जरूरतमंद लोगों की सहायता करते हैं। इनका नाम अंक ठीक होने पर इनकी प्रसिद्धि, यश और धन मिलता है। केवल एक ही कमी होती है कि अपने आलोचना को अच्छे से स्वीकार नहीं कर पाते। नाम अंक ठीक ना होने पर अपने जिम्मेदारियों से पीछे हटते हैं, धोखा देने की प्रवृत्ति होती है, कलह क्लेश से, से करते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं तीन और दो।
यह ठीक ठाक मेल है, क्योंकि रानी के साथ सलाहकार और सलाहकार के साथ रानी आपस में कोई काम नहीं पड़ता। रानी को उनकी जोत नहीं, बिजनेस के क्षेत्र में इतने अच्छे परिणाम नहीं दे सकते, लेकिन अंक तीन का सहयोग होने के कारण उनकी बुद्धि अच्छे परिणाम नहीं दे सकती, लेकिन अंक तीन का सहयोग होने के कारण इनकी बुद्धि अच्छी होती है। इनका स्वभाव रहस्य और रुख होता है। यह विदेश में भी पैसे कमा सकते हैं, आने वाले समय का बदलाव करते हैं और इनका परिवार जीवन में ठीक ठाक होता है। परिवार से इन्हें परेशानियां मिलती हैं और जब यह किसी गुरु के संपर्क में आते हैं तो जीवन अच्छा व्यतीत करते हैं। नाम अंक ठीक न होने पर अपने कार्य में ठीक ढंग से काम नहीं कर पाते, अपनी ऊर्जा को खराब कर लेते हैं, ज्ञान का सही उपयोग नहीं कर पाते, कमीशन से हाँ नहीं कर पाते। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि मूल्य हमारा स्त्री का नंबर मूल्यांक तीन है, तीन की महिला के साथ शादी, तीन की पुरुष के साथ शादी करती हैं तो ऐसे व्यक्ति का क्या स्थिति होती है। यह एक अंक देवता का अंक है, यह हायर एजुकेशन से आता है। अच्छे डॉक्टर, अच्छे अध्यापक, मैनेजमेंट पावर होते हैं, ऑकल्ट साइंस में अच्छे सफलता मिल सकती है, लेकिन इन्हें अपने वाणी के ऊपर थोड़ा नियंत्रण करना चाहिए। अगर नियंत्रण नहीं होता है तो दूसरों को हर्ट कर सकते हैं, इनमें बहस में कोई जीत नहीं सकता। अगर कस-, किसी महिला का अंक होगा तो बहुत सुंदर होगी, अगर किसी मेल का होगा तो नपुंसक हो सकता है। लेकिन ऐसा व्यक्ति सूझवान और ज्ञानी होता है, दूसरों से अच्छे सुझाव लेता है और देता है। बड़ी समस्याओं में एक जिम्मेदार पद पर होता है और लोग इन्हें पसंद करते हैं। भगवान पे अटूट विश्वास होने के कारण इनमें जीवन जीने में आगे बढ़ने की शक्ति होती है। यह कभी समाज विद्रोह के कार्य नहीं करते। धर्म और ग्रंथ में इनकी विशेष रुचि होती है। नाम अंक ठीक होने पे इन्हें यश, मान, सम्मान, धन, संपदा प्राप्त करनी चाहिए। अगर तीन नंबर की महिलाएं चार नंबर के पुरुष के साथ अगर शादी करती हैं तो कैसा संजोग होता है। गुरु के साथ rahu होने के कारण अटपटा सा मेल है। इनकी वाणी अच्छी नहीं होती। अगर इनका पास अच्छा ज्ञान हो तो अहंकारी हो जाते हैं, मुंह फट किस्म के होते हैं, इन्हें सपने बहुत ऊंचे होते हैं, यह शातिर दिमाग के होते हैं। लेकिन ऐसा व्यक्ति कमजोर वर्ग में बदलाव लाने वाला होता है। ज्ञान इनके आसपास अच्छा होता है। अगर यह दूसरों की मदद करें तो इनका अच्छा सम्मान होता है। इन्हें हर विषय में पूरी जानकारी होती है, हर विषय में बोलने में माहिर होते हैं। अच्छा बोलने से दूसरे पर प्रभाव डाल सकते हैं। यह उद्योगपति बन सकते हैं, धन और प्रसिद्धि प्राप्त करते हैं। नाम अंक ठीक ना हो तो जुगाड़ वाली ज़िंदगी तथा अहंकारी होते हैं। अपने आप को जरूरत से ज़्यादा बढ़िया समझते हैं और दूसरों तक तर्क करते हैं। तीन नंबर की महिला अगर पाँच नंबर के व्यक्ति के साथ शादी करती है तो उसका कैसा संजोग होता है। तीन नंबर गुरु का होता है, पाँच नंबर बुध का होता है, राजकुमार का होता है।
यह लोग जीवन में अच्छी सफलता व ऊंचाइयां प्राप्त कर लेते हैं। इन्हें अपनी वाणी पे कंट्रोल रखना चाहिए, नहीं तो मुश्किल में फंस सकते हैं। यह जीवन में बहुत अधिक पैसा कमाते हैं, ऊंचाइयों तक जाते हैं। अंक तीन और अंक पाँच इकट्ठे होने पर इन्हें बहुत लाभ मिलता है, लेकिन साथ में नाम अंक ठीक होना चाहिए। यह बुद्धि और व्यवसाय में कुशल होते हैं। अपना भाग्य भगवान से लिखवा कर आते हैं। भाग्य इनका साथ देता है। यह कोई भी कार्य शुरू करें इन्हें सफलता मिल ही जाती है। यह किसी भी प्रतियोगिता का सामना अपनी योग्यता के साथ कर लेते हैं। यह संगठन में बहुत अच्छे कार्य करने वाले होते हैं। अध्ययन कार्य में माहिर होते हैं। नैतिक ढंग से अनुशासन से कार्य करते हैं। इन्हें किसी भी कार्य में सुस्ती व निराशा पसंद नहीं होती। नाम अंक गलत होने पर जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कार्य का फल नहीं मिलता, समाज में नाम खराब हो सकता है। दोस्तों, मेरे बताने का जो तरीका है थोड़ा फास्ट होता है, तो इसे अदरवाइज मत लें। दोस्तों, तीन नंबर की महिलाएं, स्त्री की शादी अगर छः नंबर से होती है तो कैसा मेल है? तीन छः का आंकड़ा होता है, छत्तीस का आंकड़ा। दोनों एक दूसरे से मतभेद रखने वाले और विरोधी होते हैं। जिंदगी के हर क्षेत्र में इन्हें मार खानी पड़ती है। प्रोफेशनल सफलता में चोट खाई हुई होती है। वैवाहिक सुख कम ही मिलता है। या तो शादी होती नहीं, अगर होती है तो टूट जाती है। वैवाहिक जीवन में भी चोट खाते हैं। इन्हें संतान व शारीरिक सुख नहीं मिल पाता। अपने ही कार्यों से अपने लिए परेशानियां खड़ी करते हैं। बड़े कामुक प्रवृत्ति के होते हैं। अपने रिश्तेदारों के साथ इनके विचार नहीं मिलते। ज्ञान होने के बावजूद यह गलत कार्य करते हैं, जैसे ज़्यादा खर्चा, नशा, शराब एवं महिलाओं के चक्कर में रहते हैं। अगर इनका नाम अंक ठीक हो तो दूसरों के साथ न्याय और नियमों के साथ चल सकते हैं। अगर ठीक ना हो तो काम वासना के शिकार हो जाते हैं, जादू टोने के चक्कर पड़ जाते हैं, अपनी परिस्थितियाँ खराब कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये एक अच्छा मेल नहीं है। अगर तीन का संबंध सात के साथ हो तो क्या तीन किसका है? गुरु महामंत्री, सात ketu छायाग्रह। तीन और सात का मेल का मेल ओम का सिंबल दर्शाता है। यह बहुत अच्छा मेल है, ज्ञान का भंडार है। ऐसे लोग ऊंचे पद पर बने रहते हैं, जीवन में सफलता प्राप्त करते हैं, जैसे आईएएस, आईपीएस अधिकारी बन जाते हैं, ऊंची शिक्षा प्राप्त करते हैं, अच्छी पढ़ाई लिखाई अपने जीवन में कर सकते हैं, अच्छे ओहदे पे पहुंच सकते हैं। इन्हें हीलिंग रेकी Vastu में सफलता मिल सकती है, अच्छे डॉक्टर भी बन सकते हैं। इनको अपने रिश्तों को संभालने की जरूरत भी हो सकती है। शादी से पहले या बाद में दिक्कतें हो सकती हैं। अपनी दुनिया में खोए खोए रहते हैं। यह बहुत कम बोलते हैं, उसी पर बोलते हैं जो इनसे पूछा जाए। अपनी ऊर्जा व्यर्थ नहीं करते। इनमें किसी भी चीज़ का विश्लेषण करने की शक्ति होती है। विदेशों से भी धन प्राप्त कर सकते हैं। अगर कहीं अध्यात्म के राह में चलें तो जीवन में बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं। फिर भी यह भीड़ से अलग रहना पसंद हैं। नाम अंक हर मेल के अंदर वे Numerology के अंदर जरूरी है। आर्थिक तंगी झेलनी पड़ सकती है। नाम अंक ठीक हो तो जीवन सफल और अच्छा बन जाता है। जीवन की अच्छा, तीन मूल्यांक की स्त्रियां आठ मूल्यांक के पुरुष के साथ अगर शादी करती हैं तो उनका जीवन कैसा रहता है। तीन अंक गुरु का है महामंत्री और आठ अंक shani का है जज, न्यायाधीश। जीवन की शुरुआती दौर में इन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। जैसे जैसे बड़े होते हैं सफलता को हासिल करते हैं। इनके जीवन में कई प्रकार के फालतू खर्चे हो सकते हैं, जैसे कोर्ट कचहरी, दुर्घटना, बिना कारण आई परेशानियां भी इन्हें जिम्मेदारियां अधिक होती हैं। कई बार इनके विचार शक्ति छोटी छोटी होती हैं, जिनके कारण सफलता कम मिलती है। जितना दम, जितना ज्ञान, जितना पोटेंशियल इनके पास होती है, इनकी सफलता नहीं मिलती या देरी से मिलती है। अगर यह बीमा या मार्केट क्षेत्र में कार्य करें या जीवन में किसी गुरु का सहारा लें तो इन्हें कामयाबी मिल सकती है। और अपने बोलने और लिखने में उग्र स्वभाव के होते हैं। सही नाम अंक होने पर इनकी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, जो कि shani के प्रभाव के कारण होती है। अगर नाम अंक ठीक ना हो तो कोर्ट कचहरी, दुर्घटना, शराब जैसी शराब जैसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ सकता है। मेहनत करने पर भी कोई फल प्राप्त नहीं होता, धन का नुकसान होता है, क्योंकि गुरु और shani का कोई मेल नहीं है। गुरु भी ज्ञान और shani भी न्यायाधीश, तो इन इनका आपस में कई बार टकराव हो जाता है। अगर तीन आठ का मेल हो तो कई बार ऐसे व्यक्ति जज जैसे पद पे भी हो सकते हैं, वकील भी हो सकते हैं, न्याय का कार्य करने वाले भी हो सकते हैं। तीन नंबर की महिलाओं का संबंध यदि नौ नंबर के व्यक्तियों के साथ हो तो कैसी स्थिति होगी। तीन अंक गुरु महामंत्री और नौ अंक mangal सेनापति। गुरु आक्रामक नहीं है, mangal आक्रामक है। यह नरम और गर्म के मेल हो जाते हैं। यह जातक अपनी सफलता के बल से बल से लेना चाहते हैं। इन्हें ज़्यादा आक्रामक होने से बचना चाहिए। अगर जीवन में इन्हें एक यानी पुरुष पर इनका नाम हो या, या साथी हो तो उन्हें ऊंचाइयों तक ले जा सकता है। बहुत अच्छे सलाहकार, फिर भी कारोबारों में परेशानी रहती है। ऐसे जातक बिना विश्वास किए लंबे समय तक काम करते हैं। दोस्तों, यदि आपको मेरा ये सारा कुछ मैटर पसंद आ रहा है तो आप अपनी कंसल्टेंसी करवाइए। अगर आपकी शादी हो रही है तो आप मैचिंग करवाइए। मैं कई तरीके से मैचिंग करता हूं और उसका पूरा विश्लेषण करके आपको बताता हूं। अगर आपको अच्छा लगे तो आप मेरे से संपर्क करें, कॉन्टैक्ट करें। मेरे यहाँ पे तेईस तारीख से मोबाइल Numerology की क्लास भी चालू हो रही है। आप मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरे व्हाट्सएप पे भी आ सकते हैं। ठीक है, अब आगे बताता हूँ। फिर भी बहुत अच्छे सलाहकार, फिर भी कारोबार में परेशानी रहती है। ऐसे जातक बिना विश्राम किए लंबे समय तक काम कर सकते हैं, क्योंकि mangal एक दंगल करने वाला ग्रह होता है, ये अनुशासन प्रिय होता है। शारीरिक मानसिक तौर पर बलवान होते हैं, अपने विरोधियों से हारने में सक्षम होते हैं।
ठीक है, सक्षम होते हैं, जोखिम भरे कार्य करते हैं, फिर भी इन्हें थोड़ा बहुत सफलता मिल ही जाती है। यह ईश्वर पर बहुत विश्वास करते हैं, ईश्वर आज नहीं तो कल देगा ही देगा। यह वीरता और बल का प्रदर्शन भी करते हैं। जैसे पुलिस, आर्मी, इनके देशभक्तों की भावना भी होती है और समाज में भलाई का कार्य भी करते हैं। नाम अंक ठीक ना हो तो जीवन में बहुत परेशानी होती है। जैसे बेनजीर भुट्टो का अंक है उनका तीन और नौ। तो दोस्तों, अब मैं आपसे फिर मैं आपसे विदाई लेना चाहता हूं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो और वीडियो को लाइक करें, अपने परिवारों को, दोस्तों को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे मेरा मनोबल बढ़ेगा और मैं आपके लिए ऐसा ही ज्ञान से भरी वीडियो लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज की वीडियो को पूरा करते हुए आपसे विदा लेता हूँ। कल फिर मिलता हूँ एक नई सोच और नई वीडियो के साथ। दोस्तों, अगर आपको अपने बच्चों का नाम ठीक करवाना हो, मोबाइल ठीक करवाना हो, क्लास में एडमिशन लेना हो, नोट्स लेने हो, Lo Shu Grid की किताब लेनी हो, आदि कोई भी कार्य करना हो, ज्योतिष से संबंधित किसी भी तरह की आपको इंक्वायरी करनी हो, कोई रतन लेना हो, मेरे यहाँ पे हर चीज़ उपलब्ध होती है। नमस्कार, मैं आपसे विदाई लेता हूँ। एक अब मैं आऊँगा आपके पास नई वीडियो के साथ। अभी मैंने बताया आपको तीन वालों का, अब मैं बताऊँगा आपको चार वालों का बारे में पूरा वर्णन करूँगा। मैं इसी आशा विश्वास के साथ आपके एक नई सोच और एक नई वीडियो के साथ फिर आपसे मिलता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।